हेलो एवरिवान वेलकम टू जयारे फट्डा आपका स्वागत है जयारे फट्डा पे और मैं हूँ आपके एजुकेटर रचना अगरवाल चलिए आज जो है मैं आपके लिए एक स्पेशल सेशन लाई हूँ बहुत सारे एस्पिरेंट्स जो है मुझसे सवाल पूछ रहे हैं पिएजडी ओनली क्वालिफाइ कर पाए माम जयारे फ रहे गया हमारा हम दो बार से दे रहे हैं नेट निकल रहा है मगर जयारे फ नहीं हो रहा है तो दो क्या तीन बार वाले बच्चे भी है और उनके जो मैसेज में देखती हूँ मेरा ऐसा लगता है कि यार मतलब कहते है दिल तूट जाना बस बिल्कुल वैसा ही फील हो रहा है मैं मानती हूँ बहुत महनत करके जो है एक स्टूडिंट एक्जाम के तयारी करता है और किसी कारण वश बहुत सारे कारण होते हैं जे आरे फ नहीं होने के जे आरे अगर आपका एक क्वेश्चन से रह गया है या एक कॉमन सेंस हो तो ये सारी चीज़ें जो है मैं आप लोगों से आज डिसकस करना चाह रही हूँ और क्या डिसाइड करना है आपको अपनी लाइफ में ये सब हम डिसकस करेंगे ठीक है आज के सेशन में चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा जो है सेशन देखें सबसे पहले जो है वही बात पर वापस आते हैं अगर आपका J.R.F. नहीं हुआ है चोटा सा सेशन होगा जयादा लंबा नहीं खी छूंगी मैं J.R.F. नहीं हुआ है आपका आप रहे गये हैं कुछ मार्क से फिर से इस बार ठीक है तो आपके पास जो है तीन रास्ते हैं कितले रास्त तीनों रास्तों को ध्यान से सुनिएगा, समझेगा और एनालिसिस करेंगे हम लोग सबसे पहला option है आपके लिए कि आप जो है बिलकुल PhD की जर्नी स्टार्ट कर दे यानि कि आप obviously UGC net qualified है, PhD के लिए eligible है सिर्फ PhD only category 3 में आये हैं तो भी आप PhD के लिए eligible है PhD करने के लिए आप आराम से eligible है, PhD only वालों को बहुत confusion है मैं इस वीडियो में ये भी clear कर देती हूँ, कई बच्चे ये सवाल बोल रहे है मतब ऐसा कह रहे हैं कि माँ कुछ लोग बोल रहे हैं कि ये scam है पता नहीं कित्ती सारी बाते कर रहे हैं, कोई scam नहीं है UGC ने निकाला है, UGC is the apex body in the higher education तुम लोगों मैं पढ़ा चुकी हूँ higher education में अगर उसने कुछ फैसला किया है, तो obviously कि universities को time लगता है क्योंकि ये पहला result आया है, जिसमें category 3 में आया हुआ है और CSIR में भी category 3 आ चुका है, तो universities भी अपने जो notice है उसमें कुछ अपडेशन करेगी ही करेगी, अगर मा लेजे कि उनके notice में कोई अपडेशन नहीं आता, जैसे जामिया, इसलामिया है आपका और JNU है या BHU है, अगर उनके notice में कोई बदलाव नहीं होता है तो में मेरा आपसे यह कहना है कि आप उन universities के department का phone number आपको website में मिल जाएगा, आप call करके उनसे पूछ सकते हैं या physically भी जो लोग आसपास रहते हैं, physically जाकर पूछिए कि जो PhD only है, उनका क्या होगा, आप पूरा procedure ठीक से बताएं तो आपको पता चल जाएगा, जब दस्ती के panic होने से कोई मतलब नहीं है कोई कुछ कह रहा है, कोई कुछ कह रहा है, YouTube पे दस्तरे की बाते होती है मैंने आपको हमेशा बोला है, authentic चीजों को पहचानना सीखो ठीक है, authentic चीजों को पहचानना सीखो, क्या authentic है कहां content authentic मिलता है, कहां फालतू बाते नहीं होती है इन सब को पहचानना सीखे, यही तो है आपकी समझदारी यहीं पे होगी जब आप preparation करते है तो आप समझ गए, मैंने आपको बोला कि अगर PhD only भी है या फिर आप UGC net qualified है और आपने पहला रास्ता चुना कि मैं मैं अब PhD की journey full flesh start करना चाता हूँ यानि कि मैं अब re-attempt नहीं लूँगा, ठीक है मैं अब UGC net की तेयारी नहीं करना चाता हूँ यह आपका पहला रास्ता होगा दूसरा रास्ता होगा आपका re-attempt मैं लूँगा मैं मैं re-attempt वापस लूँगा अभी PhD नहीं अभी PhD को hold पे रखोंगा मैं यह December exam जो है December 2024 का जो exam है वो मैं वापस से एक बार फिर से try करना चाता हूँ क्योंकि मैंने कुछ goal decide किया था और उसे मैंने नहीं पाया तो मुझे पाना है वो मेरे अंदर वो चीज है कि मैं उसको पाके रहूँगा यह आपका दूसरा रास्ता है और आपका तीसरा रास्ता है कि मैं अपनी PhD की जर्नी भी start करूँगा start and re-attempt भी दूँगा ठीक है यह आपका तीसरा रास्ता है अब आप अगर मुझसे पूछोगे कि मैं as an educator और आप अभी दो साल हो जाएंगे मुझे UGC net के तयारी करते हुए और दो साल आप और add कर दो मेरे preparation का time तो यह सब experience अगर आप add करो तो आप क्या कहना चाहते हो मेरी अगर बात सुनोगे तो तीसरा रास्ता अपनाओ third way is the best way according to me आप कोई भी रास्ता अपना सकते हो आपके situation के according लेकिन मैं आपको बताऊंगी कि जब ये तीसरा रास्ता आप अपनाओगे तो आपको क्या फाइदा होगा ठीक है चलिए इसी के बारे में बात करेंगे अब यहाँ पे जब आप तीसरा रास्ता अपनाओगे तो मैं हम manage कैसे करें time को यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको time management के बारे में बताऊंगी कि time management आप कैसे करोगे देखो ध्यान से सुनना वही 70 to 30 का ratio लेकर चलिए हम कैसे मैं देखो अगर मान नीचे मैं एक example दे रही हूँ अगर माने चे आपके बस 10 घंटा है मने यह 10 घंटा पढ़ते हो हो सकता है तो मैं बस example बता रही हूँ कि अगर आप 10 घंटा पढ़ते हो तो 3 घंटा उसमें से 3 hours उसमें से आप अपने research proposal को दीचे आप research proposal बनाना शुरू करिए PhD की जर्नी ऐसे ही नहीं स्टार्ट हो जाती है कि आप गए और आपका स्वागत होगा फूल माला डाल कर स्वागत होगा कि आईए और हमारे हाँ research scholar बन जाईए ऐसा नहीं होता है आपको एक बहुत अच्छा topic ढूंड कर narrow down करना है broad topic से narrow topic पर आना है और proposal बनाने का time भी एक डिड़ महिना लगता है यह दो महिना लगता है क्योंकि आपको related literature भी बहुत सारे पढ़ नहीं होगे तो research proposal बनाने का जो है अपना कारेकरम शुरू कर दीजे जो लोग central university नहीं अपने past की university में जाना पसंद करते हैं state universities जहां उन्होंने master's कर रखा है और मैं तो हमेशा suggest भी करती हूँ आपको कि उन्हीं universities को approach करना चाहिए जहांके guide जहांके professors आपके पहचान के हो आपकी research की journey बहुत आसान हो जाती है तो मेरा मानना है कि अगर आप past की universities में करना चाह रहे हैं तो research proposal बनाने से पहले एक बार अपने professor से मिल लीजे और थोड़ा जान लीजे कि यार कौन professor कौन से area में जादा interest रखता है तो जिस professor के under करना है आपका मन है तो आप उसी topic के under अपना research proposal बनाए नहीं तो कभी-कभी फिर आपका महनत भी बेकार हो जाएगी आपने इतनी महनत की एक डिड़ महिना दिया और जब आप present करने गए तो professor ने बोला कि नहीं नहीं बेटा आप इस topic पे आप research करिए ठीक है तो यहाँ बे मेरा ऐसा है कि आप एक बार मिल लीजे अपने department में कि आप ही का नाम यहाँ पे छपा हो कि J.R.F. जब qualified आता है तो your name will be there हो सकता है कुछ भी हो सकता है बस द्रड इच्छा शक्ती होनी चाहिए positive सोचते रहे कि यह J.R.F. मेरा है आपके साथ positive होगा ही होगा ठीक है तो दिसंबर 2024 की तयारी करना शुरू कर दीजे एक और बार तो साथ घंटा यह मैंने आपको 70 to 30 का ratio बताया है कि इस तरह से पढ़ना चालू करेंगे ठीक है इस तरह से अपने time को manage करेंगे अगर आपके पास 5 ही घंटा है तो फिर आप mathematics लगा दीजे ratio निकालना सबको आता है 5 घंटा है पढ़ने का तो भई देख लिजे 30 upon 100 into 5 ठीक है बहुत इस तरहीगे से बता रहे हूँ यानि कि 5 threes of 15 upon 10 यानि डेड़ घंटा आप research proposal के देंगे और 3.5 घंटा जो है वो आप किसके लिए देंगे अपनी December exam के तयारी के लिए एक पर वापस ठीक है अब इसी बात पर कि माम हमने हिम्मत हार लिए माम वही वही चीजे पढ़ पढ़ के हम ठंक गए है तो अभी मैंने एक अपने JRF qualified student का interview लिया था और उसकी बात मुझे बहुत अच्छी लगी जो मैं आपके साथ शेयर भी करूँगी वैसे उसकी success journey भी जल्दी ही आएगी I think Tuesday or Wednesday मैं आपको success journey दिखा रही हूँ उनका premiere पे आएगा सुनिएगा उसने एक बहुत अच्छी बात बोली कि माम अगर मैं हिम्मत हार जाओंगी तो जो भी aspirant UGC net qualify हो रहा है या PhD qualify हो रहा है और J.R.F. qualify नहीं हो रहा है तो वो बस एक ही बात सोचे कि मैंने क्या सोच कर जो है start किया था क्या सोच कर जो है मैंने start किया था ये preparation करना बस उसी सोच को बरकरार रखिए और अपने लक्ष से भटकना नहीं है आपने लक्ष निधारित कर लिया कि मुझे J.R.F. निकालना है एसिस्टन प्रोफेसर बनना है तो बस उस गोल को पाने के लिए लगे रहिए एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार नहीं चार बार नहीं, पाच बार नहीं छे बार में निकलेगा आपके पास age है, number of attempts की कमी नहीं है आप UPSC वालों को देखी चार attempt मिलता है, वो चारो attempt देते हैं और कभी-कभी चौथे attempt में उनका निकल जाता है तो आपके लिए कौन सा attempt लिखा हुआ है तो आप अपनी हिम्मत नहारे और अगर आप 2 mark से रह गए है या एक question या 2 question या 4-5 mark से भी रह गए है तो आप समझे कि आप बहुत जादा करीब है यानि कि आपकी तयारी बहुत सही है आपकी तयारी में कमी है तो वो बस आपको ढूनना है कि कहां पर मैं कम रह गया या तो mock test लगाने में कमी रह गई मेरी जिसमें कि मेरा speed कम रह गया या फिर मैंने syllabus पूरा ठीक से cover नहीं किया था वो अब मुझे करना है जो weak area है उसको strong करना है ऐसे बहुत सारी चीजों को बस आपको analyze करना है और देखें आपको रास्ता मिल जाएगा रास्ता clear है आपके लिए तो अब December exam की जब आप preparation start करेंगे तो सबसे पहले आप analysis करेंगे अपने weakness का time लीजे दिवाली तक का time है पूरा time लीजे आप अपने weakness को analysis करेंगे कि कहां मैं कम पढ़ गया या कम पढ़ गई और उस पे काम करना चालू करेंगे जो आपके strong units हैं अभी उसको थोड़ा सा side में कर देंगे और जो आपके weak units थे उस पे अब आप focus रखोगे चाहे paper 1 में हो चाहे paper 2 में हो इस पे focus रखें पर strong units को neglect नहीं करना ये भी ध्यान दे दूँ ये भी आपको important बात बता दू इसको भी साथ में लेकर चलना है लेकिन थोड़ा कम टाइम देंगे weak units को पहले strong कर लेंगे अपना ठीक है तो ये सारी बाते करेंगे और यहाँ पे मैंने आपको बताए ही है कि जिनका UGC net निकल गया है और कुछ मार्क से रहेगा या score के accordingly अगर मैं बोलू तो JRF Adda आपकी help करने को ready है ये scholarship program आप ही के लिए आप ही जैसे students को सोच कर जो है चालू किया है जो ये बच्चे पूछ रहे थे कि मैं scholarship program क्या है तो देख लो इसको मैं आपको एक superficial idea दे रेती हूँ आपने जो exam दिया अभी UGC net का अगर आपका score 200 plus है है ना 200 plus है तो आप help line number पे call करेंगे help line number पे call करके आपको admit card अपना देना पड़ेगा उनको as a proof obviously और आपको 50% scholarship मिल जाएगी और देखो limited offer है भाई जल्दी से खतम हो जाएगा scholarship बहुत लंबे time तक नहीं चलता है ये off की तरह नहीं है discount की तरह की तोड़ा लंबे time तक चल रहा है scholarship कम लोगों को मिलती है क्योंकि 50% scholarship है जितने लोगों ने भी net qualify किया है मेरे भी paid batch में भी students है कुछ जिनसे में उचे था कि या इस बन का J.R.F. निकल जाएगा उनसे मेरा special request है हार मत मानो वापस से जुड़ना चाते हो batch में अपना sink बनाना चाते हो तो 50% scholarship है इसका फाइदा उठा लो अगर 190 प्लस score है आपका यानि 190 से उपर है आपका score तो 30% scholarship मिलेगा और अगर 180 से उपर आपका score है UGC net अभी exam में RE net के exam में तो आपको 20% scholarship मिलेगा करना क्या है मैंने आपको बता दिया कि ये रहा जो आप मेरे पीछे देख रहे होंगे पर मैं आपको यहाँ पे PDF में आपको मिल जाएगा आपको जो है help line number पे call करना इस वीडियो के description box में भी help line number मिल जाएगा help line number पे call करिए और उनको अपना admit card दीजे और आपको scholarship तुरंद दे देंगे वो आप batch join कर लीजे जादा late नहीं करना है अब जो beginner है माम हम तो beginner है हमको कैसे scholarship मिलेगी तो बिल्कुल भी घबराना नहीं है जो beginner है उनके लिए 20% off चल रहा है ठीक है और batch देख लिए J.R.F.Adda premium batch पेपर 1 प्लस education का batch है आपके पास इसमें choice है आप only paper 1 भी ले सकते हैं only education भी ले सकते हैं या दोनों combination अगर आपका दोनों subject है दोनों पढ़ना चाहते हैं तो दोनों भी ले सकते हैं ठीक है और ऐसे ही psychology भी मैं पढ़ाती हूं तो इसमें भी आपके पास choice है psychology वाले students को भी हमारे education batch में धमाका हुआ है और इस बार December में जितने भी psychology के students है उसमें जी जान से महनत कर रही हूं वहां से भी धमाके होंगे इस December exam के result में तो अगर आपको हिसा बनना है तो join कर दीजे ठीक है और 20% discount जो new student है उनके लिए JRF20 है आपका code JRF20 scholarship program कोई भी बच्चा join कर सकता है जिसने ये exam दिया है RENET का अपना scholarship दिखाएं अपना sorry admit card दिखाएं और आपको scholarship मिल जाएगा लेकिन अगर आप beginner है आपने exam नहीं दिया RENET का तो फिर आप JRF20 discount coupon code लगा कर 20% discount ले लीजे तो ये आपको पताना था लेकिन आपको हमेशा पता है कि JRF अड़ा paid batch के लिए नहीं है ये जो है हमारे YouTube learners के लिए भी है जो paid batch effort नहीं कर पाते हैं उनके लिए भी JRF अड़ा हाजिर है भई हम educators आपको पढ़ाने के लिए हमेशा ततपर रहते हैं UGC Net Humanities चैनल को subscribe कर लीजे और आप मेरा timing देख लीजे बस जल्दी ही इस हफते नहीं तो लेकिन जल्दी ही हम लोग start करेंगे अपना regular course 12.05 पे मेरी class होगी Monday, Tuesday, Wednesday and Thursday JRF Adda YouTube चैनल पे Paper 1 की class होगी साड़े साथ बजे JRF Adda चैनल पे education वाले बच्चे जुडेंगे Monday, Tuesday और Wednesday ये next week से start हो जाएगा आपका और psychology वाले बच्चे भी Thursday, Friday, Saturday साड़े साथ बजे पर इनका चैनल है UGC Net Humanities तो UGC Net Humanities चैनल को ज़रूर subscribe कर लेंगे सारे psychology के students जो मुझसे पढ़ना चाते है ठीक है तो और इसी के साथ JRF Adda आप को भी डाउनलोड कर लीजेगा चाहे ही आपको batch नहीं लेना पर आप ज़रूर डाउनलोड करके रखिए क्योंकि जबी भी mock test आता है free mock test इसका notification आपको मिल जाएगा और आप mock test भी दे सकते हैं और कितने all India rank holders जो हैं उन्होंने mock test के बारे में बताया है आप interview में सुनना कि कैसे उनको जो free mock test है वो जबी भी आता था app पर उन्होंने लगाया है और वो उनको बहुत फाइदा दिया है कम से कम 10 से 15 question mock test और marathon से उसको मिल गए तो you can understand कहां क्या फाइदा हो जाएगा, you never know तो भाई मैंने आपको पूरी strategy बता दी है, ma'am क्या करना है ये आपको decide करना है you have three options पर मेरे हिसाब से आपको तीसरा option opt करना चाहिए ठीक है, तो thank you so much everyone, tata bye bye, take care all the best for your preparation, कोई भी doubt हो इस वीडियो के comment section में जरूर लिख देना और आपके doubt को भी मैं resolve करूँगी thank you so much